हाय फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? online preparation विथ ARTI में आपका बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, आज का जो वीडियो है ये आपका इम्पोर्टेंट वीडियो है, क्योंकि आप कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स दे रहे हैं उसमें हिस्ट्री के क्वेश्चन ज़रूर पूछे जाते हैं और हिस्ट्री यानी इतिहास के क्वेश्चन में युद्ध से रिलेटेड क्वेश्चन ज़रूर आते हैं। लेकिन कुछ ऐसे क्वेश्चन होते हैं जो बार-बार रिपीट होते हैं, कोई भी एग्जाम्स हो उसमें ज़रूर पूछे जाते हैं। जैसे कि पानीपत का पहला युद्ध, खानवा का युद्ध, चंदेरी का युद्ध और घाघरा का युद्ध। ये इंपॉर्टेंट इसलिए भी हैं क्योंकि ये सभी युद्ध बाबर के हैं और बाबर ने इन युद्धों के बाद से, जैसे पानीपत का जो पहला युद्ध था ये, अ, 1526 में हुआ और इसमें इब्राहिम लोदी के साथ में हुआ था, और जिसको पराजित करके बाबर ने भारत में मुगल वंश की स्थापना एक तरह से माना जाता है कि हो गई थी। ठीक है, तो चलिए आइए आज इस वीडियो में हम आपको ट्रिक के साथ में बताते हैं कि इन युद्ध को आपको कैसे याद रखना है। चार लाइनें हैं जो आपको याद रखनी होंगी और इसके साथ में आप इन चारों के आंसर जब भी एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाएंगे बहुत आसानी से बता सकेंगे या फिर आप टिक कर सकेंगे। चलिए देखते हैं, लेकिन उसके पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक करिए एंड शेयर करिए। तो फ्रेंड्स चलिए देख लेते हैं वो ट्रिक, ये ट्रिक कौन सी है। तो जी हाँ, आप देख रहे हैं 26 में पानी पिया, 27 में साग खाया, 28 में चंदन से मेहंदी लगाई, 29 में घर लौटा और 30 में मर गया। बहुत ही आसान सी ट्रिक है, इससे आप जो ये चार आपके यहाँ पे युद्ध दिए हुए हैं इनको आप याद रख सकते हैं। जैसे कि इनको समझा देते हैं। 26 में पानी पिया, 26 में पानी पिया का मतलब यहाँ पे है 1526, 26 का मतलब 1526, पानी पिया का मतलब पानीपत का पहला युद्ध, ठीक है, जो कि बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच में हुआ था। इसी तरह से 27 में साग खाया, यहाँ पे 27 में का मतलब है 1527 में और साग का मतलब है राणा सांगा, ओके, और खाया का मतलब यहाँ पे है खानवा का युद्ध, यानी कि 1527 में बाबर ने राणा सांगा के साथ में खानवा का युद्ध किया, इन दोनों के बीच में हुआ, तो 27 में साग खाया। अगला देख लेते हैं, 28 में चंदन से मेहंदी लगाई, 28 का मतलब है 1528 में, चंदन का मतलब है चंदेरी का युद्ध और मेहंदी लगाई का मतलब है मेदिनी राय, ओके, क्योंकि ये भी इम्पोर्टेंट है किसके साथ में युद्ध हुआ, क्योंकि कभी-कभी क्वेश्चन आपका पूछ लेता है कि, आ, पानीपत का पहला युद्ध किन-किन के बीच में हुआ या चंदेरी का युद्ध कब और किन के बीच में हुआ, वेरी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो 1528 में चंदेरी का युद्ध हुआ था मेदिनी राय और बाबर के बीच में, क्योंकि बाबर को हम पढ़ ही रहे हैं इसलिए यहाँ पे बाबर का ट्रिक में कोई भी जिक्र नहीं है। तो 28 में चंदन से मेहंदी लगाई, 29 में घर लौटा, यानी 1529 में घर का मतलब यहाँ पे है घाघरा, यानी घाघरा का युद्ध, और लौटा का मतलब यहाँ पे महमूद लोदी से, लौटा यानी लोदी से है, ठीक है ना। तो किसके बीच में? महमूद लोदी के बीच में है। तो आप में का भी थोड़ा सा ट्रिक लगा सकते हैं, में यानी महमूद और लौटा यानी लोदी। और 30 में मर गया और बाबर की जो मृत्यु हुई थी वो 1530 में हो गई थी। और ये भी कहा जाता है कि 1526 में पानीपत का जो पहला युद्ध हुआ था और उसमें इब्राहिम लोदी की हार हुई थी और उसके बाद मुगल वंश की एक तरह से स्थापना मानी जाती है पानीपत के पहले युद्ध के साथ में। तो है ना बहुत ही आसान सी ट्रिक। ट्रिक 26 में पानी पिया यानी 1526 में पानीपत का पहला युद्ध इब्राहिम लोदी बाबर के बीच में। 27 में साग खाया यानी 1527 में खाया यानी खानवा का युद्ध हुआ था राणा सांगा के साथ में। 28 में चंदन से मेहंदी लगाई यानी 1528 में चंदेरी का युद्ध हुआ था मेहंदी यानी मेदिनी राय के साथ में। 29 में घर लौटा यानी कि 1529 में घाघरा घर यानी घाघरा का युद्ध हुआ था लौटा यानी लोदी के साथ में यानी महमूद लोदी के साथ में। और 30 में मर गया यानी कि 1530 में बाबर की मृत्यु हुई। कभी कभी क्वेश्चन मृत्यु से भी पूछ लेता है। तो ये ट्रिक यदि आपको पसंद आई हो तो प्लीज वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर करिए, कमेंट्स करके जरूर बताइएगा। और ऐसे ही बहुत सारे हम वीडियोज आपके लिए ट्रिक वाले लेके आएंगे। तो उन नेक्स्ट वीडियो के साथ हम आपसे फिर मिलते हैं। तब तक के लिए टेक केयर, बाय।